नमस्कार, मैं Doctor Ranjana Becon Manipal Hospital Ghaziabad से एक बार फिर आपके सामने उपस्थित हूँ। कुछ छोटी छोटी बातें करने के लिए इस बार। इस बार हम चर्चा करना चाहते हैं उन महिलाओं के लिए जो फैमिली जॉब पर इतनी फोकस्ड हैं कि खुद का ख्याल रखना भूल जाती हैं। इसलिए आज हम केवल उन महिलाओं की बात करेंगे जो अपना ख्याल नहीं रखती या अपने ख्याल रखने के लिए वक्त नहीं पाती और सिर्फ परिवार, परिवार और परिवार, या साथ में कभी-कभी जॉब भी। तो ऐसी स्थिति में जब आप अपने स्वास्थ्य का ख्याल नहीं रखती, उस स्थिति में आपको किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है या किन छोटी-छोटी बातों का ख्याल रखना चाहिए, वो हम आप बात करते हैं। हम बात करेंगे पांच मुख्य चीज़ों की जिनका आपको ख्याल रखना चाहिए अपने अच्छे स्वास्थ्य के लिए। पहला है अनीमिया। अनीमिया यानी खून की कमी, और ऐसा होने की स्थिति में आपको लगता है सर में भारीपन, चिड़चिड़ापन, थकन, थकावट, नींद ना आना, इन सब चीज़ों के रहते आप अपने परिवार का और ख़ुद का कैसे ख्याल रखेंगी। इसलिए कराइए एक छोटी सी जांच, कंप्लीट ब्लड काउंट यानी सीबीसी, जो आपको बताएगी आपके हीमोग्लोबिन लेवल्स कितने हैं। आमतौर पे हीमोग्लोबिन लेवल्स 11 से ऊपर होने चाहिए। यदि इससे कम है तो आप अनीमिया की शिकार हैं। अनीमिया होने की स्थिति में अगर ज़्यादा लॉन्ग टर्म स्टैंडिंग अनीमिया रहे तो आपको दिल और दिमाग से संबंधित disorders भी हो सकते हैं, इसलिए अनीमिया का ख्याल रखें। दूसरी चीज़ जिसका आपको ख्याल रखना है वो है ब्रेस्ट कैंसर। ब्रेस्ट कैंसर हिंदुस्तान में महिलाओं में होने वाला काफ़ी कॉमन कैंसर है और इसको पता करने के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। आप 40 वर्ष से यदि ऊपर हैं तो मैमोग्राफी कराएं हर दूसरे तीसरे साल, और 40 वर्ष से यदि आप छोटी हैं तो आप अल्ट्रासाउंड ब्रेस्ट कराएं। इसके अलावा आपके डॉक्टर कभी आपसे बायोप्सी ब्रेस्ट या एमआरआई ब्रेस्ट भी करवा सकते हैं। वैसे एक छोटी सी चीज़ होती है सेल्फ ब्रेस्ट एग्जामिनेशन, जो माहवारी के बाद 5 से 7 दिनों के बाद आप स्वयं घर पे कर सकती हैं और किसी गिल्टी, गांठ या स्वेलिंग के मिलने की स्थिति में तुरंत अपने सर्जन या डॉक्टर गायनेकोलॉजिस्ट से संपर्क करें। तीसरी चीज़ जिसका आपको ख्याल रखना है वो है यूटेराइन सर्वाइकल कैंसर। ये विश्व में होने वाले यूटेराइन सर्वाइकल कैंसर्स में हर पांचवी महिला हिंदुस्तानी है। इतना ज़्यादा होने वाला कैंसर भारत में थर्ड तीसरे प्रमुख स्थान पे नंबर रखता है और इसको भी काबू में रखना या जांच में रखना बहुत मुश्किल नहीं। आप रेगुलर अपना इंटरनल पेल्विक एग्जामिनेशन कराएं, पैप स्मीयर कराएं और अपने डॉक्टर से हर साल एनुअल हेल्थ चेक कराते रहिए। यूट्राइन सर्वाइकल कैंसर जो है इसके लिए टीके भी आजकल आ गए हैं। 12 वर्ष के ऊपर हर बच्ची को आप यूट्राइन सर्वाइकल कैंसर की खुराक ज़रूर लगवाइए। चौथी चीज़ जो है वो है वेजिनाइटिस। वेजिनाइटिस होती है आपके प्राइवेट पार्ट्स में होने वाली इचिंग, इरिटेशन, डिस्चार्ज, डिस्कम्फर्ट। ऐसी होने की स्थिति में आप शीघ्र ही अपने डॉक्टर से संपर्क करें, वो आपका इंटरनल एग्जामिनेशन करेंगे और आपको कुछ दवाइयाँ देंगे, क्योंकि यदि वेजिनाइटिस आपको बहुत दिन तक रहती है तो ये एसटीआई या पीआईडी में भी तब्दील हो सकती है। और पांचवी चीज़ है मोटापा, ओबिसिटी। भारत में 3 करोड़ से ज़्यादा लोग ओबिसिटी यानी मोटापा का शिकार हैं। ओबिसिटी महिलाओं में पुरुषों के बनिस्बत ज़्यादा पाई जाती है, इसलिए आपको खास करके अपना ख्याल रखना है। मोटापे से बचें, स्वस्थ रहें, एक्टिव रहें, योगा करें, कसरत करें, कुछ नहीं तो डेली वॉक्स अवश्य करें। मोटापा रहने से आप हाइपरटेंशन, डायबिटीज़ जैसे रोगों के शिकार हो सकते हैं। ज़्यादा दिन रहने से आपको ब्रेन स्ट्रोक्स, कार्डियक अटैक्स ये सब भी हो सकता है। मोटापा कोलेस्ट्रॉल लेवल्स बढ़ा के आपको अन्य समस्याओं को बढ़ा सकता है। इसलिए इन 5 चीज़ों का अवश्य ध्यान रखें। आपको बचना है anaemia, breast cancer, uterine cervical cancer, vaginitis और ओबिसिटी से। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।